भैया प्लीज इस बात को जाने दें। अब बेहतरी इसी में थी कि मन्नत चली जाए।
क्या क्या बेहतरी थी, आप बताना पसंद करेंगे?
भैया अगर मन्नत वापस ना जाती तो माँ बेटी की लड़ाई का सारा नुकसान मन्नत को उठाना पड़ता। खुदा ना खास्ता सारी जिंदगी यहीं बैठी रह जाती।
तो क्या हो जाता भाई, जिस बहन को हमने नाजों से पाला उसको दो वक्त की रोटी नहीं खिला सकते? हाँ, तुम दोनों पे भारी पड़ रही थी।
ये कैसी बातें कर रहे हैं आप?
वही जो तुम मियां बीवी के दिमाग में चल रहा है। मन्नत की जिम्मेदारी नहीं उठा सकते थे तो तुम अपनी बीवी की बातों में आकर उसे उसी जहन्नुम में धकेला है और कल कला को हमें भी बाहर निकाल दोगे।
क्यों कर रहे हैं आप ऐसी बातें?
और सबिया, तुम पहले दिन से जानती थी ना तुम उन दोनों के ताल्लुक के बारे में, हमें क्यों नहीं बताई ये बात? हमें आगाह क्यों नहीं किया? अरे हमें देखो, हम ये समझते थे कि तुम एक मां बनकर मन्नत को इस घर से रुखसत करना चाहती हो, लेकिन तुम तो सिर्फ एक जिम्मेदारी से पीछा छुड़ाना चाहती थी बस। और तुम भी तो साथ गए थे ना, हमें क्या टुकुर टुकुर देख रहे हो, निकलो तुम भी बाहर। आशा बनाए।
सबिया, सभी क्या हो गया है?
मैं कुछ नहीं सुनना चाहती। I've heard enough and I can't take it anymore.
अरे बात तो सुनो, ये क्या तरीका है? सबिया, सबिया,
दिल हारा तुझ पे दिल हारा, मेरा मुझ में कुछ ना रहा, तुझ पे सब वारा।
सभी दरवाजा तो खोल दो।